Season three episode one start होता है और हमें फिर से सॉल का फ्यूचर दिखाया गया है। वो अभी भी बेकरी में काम कर रहा है और ये जो बेकरी होती है मॉल में होती है। उसका ब्रेक होता है तो वो लंच के लिए बाहर आकर बेंच पर बैठ जाता है। वहाँ एक बच्चा उसे दिखता है और वो पुलिस से भाग रहा होता है। जब पुलिस वहाँ आती है तो उसकी, उस बच्चे की तरफ सॉल पॉइंट कर देता है। पुलिस उसे पकड़ लेती है और सॉल को गिल्टी महसूस होता है। फिर वो उस बच्चे से बोलता है कि पुलिस को कुछ भी बताना नहीं, तुम डायरेक्टली लॉयर मांगो। फिर हमें सॉल उस बेकरी में काम करता हुआ दिखता है, उसे चक्कर आ जाती है और वो गिर जाता है। नेक्स्ट सीन में हम फिर से सीरीज के प्रेजेंट में आ जाते हैं। चक ने जो हाउस को गार्ड किया होता है उस गार्ड को निकालने में सॉल उसकी मदद कर रहा होता है। सॉल उस सबको खींच रहा होता है तो चक आता है और उसे बोलता है कि तुम्हें इसे स्लोली स्लोली इसे रोल करना है। वो राइट वे सॉल को समझाता है। सॉल को चक के घर में एक बुक मिलती है। ये बुक जो होती है वो उनके बचपन की होती है। इस बुक से उनकी सारी मेमोरीज अलाइंड होती है। सॉल फिर से अपने ऑफिस में आता है। सॉल जब पहली बार चक से मिलने गया था तो उसके जब सारे क्लाइंट थे उसका वेट कर रहे थे, तो किम ने उसके सब क्लाइंट्स हैंडल किए होते हैं। सॉल फिर किम से बात करता है। किम थकी हुई होती है तो उसे मसाज करता है। सॉल को अच्छा लग रहा होता है कि चक उससे अच्छे से बात कर रहा था। ये वो किम को भी बताता है। चक ने सॉल को रंगे हाथ पकड़ लिया है, इसलिए वो उससे थोड़ी सी अच्छे से बात कर रहा था। फिर चक हावर्ड को उसके घर बुलाता है। जो टेप उसने बनाई होती है वो टेप वो हावर्ड को सुनाता है। हावर्ड बोलता है कि मेरे पास वर्ड नहीं है, मुझे पता ही नहीं था कि सॉल ऐसा भी कुछ कर सकता है। पर फिर हावर्ड उसे उसका टेप का सिग्निफिकेंस पूछता है। वो चक को बोलता है कि ये टेप क्या काम की है, अगर ये तुम एविडेंस की तरह यूज़ करना चाहते हो तो ये एविडेंस के तौर पर हम सबमिट नहीं कर सकते। ये बहुत ही सस्पिशियस सर्कमस्टांस में ये टेप ली गई है तो ये सबमिट नहीं हो सकती। मुझे इस टेप का कुछ यूज़ वगैरह नहीं लग रहा, ऐसा हावर्ड चक को बोलता है। चक उसे बोलता है कि मुझे पता है कि इसका कैसे यूज़ करना है। प्रीवियस एपिसोड में हमें दिखाया गया था कि माइक सोलोमंको को मारने गया था। तभी इस माइक के कार में हॉर्न बजा और वहाँ लिखा था कि सोलोमंका को मत मारो। माइक के कार तक कुछ लोग पहुँच गए हैं तो माइक अब पैरानॉइड हो चुका है। माइक उस कार को देखता है और उस पर ट्रैकर वगैरह लगाया है या नहीं वो चेक करता है। फिर भी उसको सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता, वो कार स्क्रैप की आ जाता है। कार को ऊपर उठाता है और देखता है कि कहाँ ट्रैकर है या नहीं। फिर भी उसे ट्रैकर नहीं मिलता। वो पूरी कार को तोड़ देता है और सब जगह चेक करता है ट्रैकर के लिए। ट्रैकर कहीं भी नहीं होता। फिर वो थक कर कार स्क्रैप की जो शॉप होती है वहाँ आ जाता है। वहाँ उसे दिखता है कि कार का जो पेट्रोल होता है उसे ढकने के लिए उसका जो ढक्कन होता है वो वहाँ मिल रहा होता है। उसे फिर आइडिया आता है, उस कार को वो वही रख देता है। वो एक ढक्कन बाय कर लेता है और उस ढक्कन में वो ट्रैकर लगा देता है। वो फिर अपनी गाड़ी में जाकर चेक करता है कि उसके ढक्कन में ट्रैकर है या नहीं और उसे वहाँ ट्रैकर मिल जाता है। उसने अपने लिए एक ट्रैकर बाय किया होता है और उस ट्रैकर को वो अपने ढक्कन में लगाता है और अपने गाड़ी में फिट कर देता है। जो ओरिजिनल ट्रैकर होता है वो अपने पास वो रख लेता है। रात में कुछ लोग आते हैं और उसके गाड़ी से उसका ढक्कन निकालते हैं। वो जहाँ जाते हैं उनके पास अब माइक का ट्रैकर होता है।
यानी कि माइक अब उन्हें ट्रैक कर सकता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया है कि सॉल अपने ऑफिस पर होता है और फिर वह वो आर्मी ऑफिसर आता है। ये वही आर्मी ऑफिसर होता है जिसके एयरपोर्ट पर सॉल ने कमर्शियल शूट किया होता है। उसने उसको फूल बनाया होता है तो वो बहुत ही गुस्से में होता है। वो सॉल को बोलता है कि तुमने मुझे जो स्टोरी सेल की थी, उस स्टोरी में जो आदमी तुम्हें बताया था, वो किसी भी एयरफोर्स में कभी उसने काम नहीं किया था। ये जो एडवर्टाइजमेंट है, ये टीवी पर रन हो रही है। तुमने मुझे उल्लू बनाया है और तुम्हें अब एडवर्टाइजमेंट अब नहीं दिखानी चाहिए। वो उसे धमका रहा होता है तो सॉल उसे बोलता है कि मैं तुमसे नहीं डरता, तुम मुझसे कुछ भी नहीं करवा सकते। सॉल उसे बोलता है कि कोर्ट में जाना ये मेरा रोज़ का काम है, तुम अपना काम संभालो और मैं मेरा काम संभालूंगा। वो ऑफिसर फिर हार मान लेता है और बोलता है तुम जैसे लोग होते हैं तुम्हें लगता है कि तुम्हें तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगड़ेगा, पर कभी ना कभी तुम ठिकाने पर आ ही जाते हो। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाई गई है कि किम मेसा वर्डे के यहाँ आई हुई होती है। किम की जो फ्रेंड होती है वो वहाँ असिस्टेंट होती है, तो वो किम से बोलती है कि तुमने तो बहुत ही अच्छा काम किया। उनकी जो हेयरिंग होने वाली होती है वो दो तीन वीक्स पहले अब होने वाली होती है, क्योंकि किम को उन्होंने हायर किया होता है। वो बहुत ही किम से खुश होती है। वहाँ फिर मेसा वर्डे आता है, वो भी बहुत ही खुश होता है और वो उसे डिनर पे लेकर जाने वाला होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि चक के पास अर्नी आया हुआ होता है, उसके सप्लाई के लिए वो वहाँ आता है। चक ने उसे बैटरीज लाने के लिए बोली हुई होती है। जो टेप रिकॉर्डर होता है उसमें वो उसे बैटरी रखने के लिए बोलता है। अर्नी जब उसमें बैटरी रख रहा होता है तो टेप प्ले हो जाती है। ये जो टेप प्ले होती है तब अर्नी सुन लेता है कि सॉल कन्फेस इस टेप में कर रहा है। चक उस पर गुस्सा हो जाता है और उस टेप को बंद करने के लिए बोलता है। चक अर्नी को बोलता है कि अब हम एक ही फर्म में काम करते हैं, ये क्लाइंट कॉन्फिडेंशियलिटी की बात है, तुम किसी को भी इस बारे में नहीं बात कर सकते। अगर तुमने किसी को बताया तो इससे कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया है कि ट्रैकर के लिए माइक ने एक डिवाइस बनाया हुआ होता है। इस डिवाइस से अब उस ट्रैकर को वो ट्रैक कर सकता है, जहाँ भी वो लोग जाएंगे उसे वो प्रो ट्रैक करेगा। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।